हेलो गाइस, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Land Knowledge में। दिल्ली देहरादून एक्सप्रेसवे जो उत्तर प्रदेश के कई शहरों से गुजरेगा का काम दिसंबर 2023 तक पूरा होने की संभावना है। इस एलिवेटेड रोड के निर्माण के बाद दिल्ली देहरादून के बीच के यात्रा का समय पाँच से छह घंटे से घटकर सिर्फ दो घंटे रह जाएगा, यानी अब आप सिर्फ दो घंटे में दिल्ली से देहरादून पहुंच पाएंगे। इस expressway का रूट दिल्ली से गाजियाबाद होते हुए सहारनपुर होगा। यह expressway देहरादून में बनकर तैयार होगा। दिल्ली देहरादून एक्सप्रेसवे की लंबाई 210 किलोमीटर होगी। इस expressway का ज्यादातर हिस्सा उत्तर प्रदेश में पड़ेगा। यह दिल्ली से 12 लेन का होगा ताकि एनसीआर से expressway से यातायात आसानी से गुजरे। हालांकि बाद में इसे सिक्स लेन का कर दिया जाएगा। दिल्ली में 14 किलोमीटर और गाजियाबाद में 12 किलोमीटर में 12 लेन होगी। अभी देहरादून जाने के लिए लोग मेरठ दिल्ली मेरठ एक्सप्रेसवे का इस्तेमाल करते हैं। इस नए expressway से दिल्ली मेरठ एक्सप्रेसवे पर दबाव कम होगा। expressway का शुरुआती पॉइंट अक्षरधाम होगा। इसे ईपीई के साथ भी जोड़ा जाएगा। expressway के शुरुआती सेगमेंट में सात एंट्री और एग्जिट पॉइंट होंगे। अक्षरधाम से 5.5 किलोमीटर के बाद गांधीनगर गीता कॉलोनी में प्रवेश और निकास द्वार होंगे। कोई भी आईएसबीटी दिलशाद गार्डन मार्ग पर 7.4 किलोमीटर, खजूरी पुस्ता मार्ग पर 9.5 किलोमीटर और सिग्नेचर ब्रिज मार्ग पर 11.2 किलोमीटर के बाद expressway पर चढ़ और उतर सकता है। expressway से सहारनपुर, बागपत, मुजफ्फरनगर, हरिद्वार, शामली और हरियाणा के निवासियों को भी फायदा होगा। जो लोग बागपत से काम के सिलसिले में दिल्ली पहुंचने में डेढ़ घंटे से ज़्यादा समय लेते हैं, वे एक घंटे से भी कम समय में अक्षरधाम पहुंच जा सकेंगे। इनके बीच की दूरी घटकर महज 18 किलोमीटर रह जाएगी। expressway पर अनुमानित स्पीड लिमिट 100 किलोमीटर प्रति घंटा होगी। जो लोग ऋषिकेश घूमना चाहते हैं उन्हें भी इससे फायदा होगा। वे देहरादून होते हुए मात्र तीन घंटे में आध्यात्मिक नगरी पहुंच सकते हैं। यह सड़क दिल्ली एनसीआर क्षेत्र में यातायात को कम करने में भी मदद करेगी।